Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं अशोक पारखे, मेरे support my art channel में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज का टॉपिक है बिगिनर स्टूडेंट के लिए ड्राइंग करने के लिए अपने हाथ में पेन्सिल कैसे पकड़ने चाहिए, वो आज इस वीडियो में मैं समझाने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, इसलिए आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिए। और आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन द्वारा तुरंत मिल जाए। तो सबसे पहले आपको ये क्लियर करता हूँ कि ड्राइंग करने के लिए हाथ में पेन्सिल कैसे पकड़नी चाहिए वो मैटर नहीं करता, लेकिन आपको पहले से ही बिगिनर स्टूडेंट को आपको पहले से ही अच्छी तरह से आदत पड़ जाए तो आगे चलकर आपको ड्राइंग करने में आसानी होगी, इसलिए ये टॉपिक मैंने चुना है। ओके, तो ड्राइंग करने के लिए पेन्सिल पकड़ पकड़ना ज़रूरी होता है पहले नए आदमी हो तो। बिगिनर स्टूडेंट के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, इसलिए ये वीडियो देखो और आप भी ट्राई कर सकते हो। ये जो पेन्सिल है मैंने हाथ में ली है, लेकिन कुछ लोग पेन्सिल के जे जो पॉइंट होता है उस पॉइंट पर अपना हाथ इसी तरह रखता है और draw करता है। ये बहुत सारे लोग करते हैं, बहुत सारे बिगिनर और बहुत बड़े लोग भी करते हैं, लेकिन आपको अच्छी आदत होनी चाहिए, आपको आगे चलकर कोई परेशानी नहीं होगी, आपको अच्छी तरह से ड्राइंग करनी चाहिए। तो आपको पेन्सिल, ये जो पेन्सिल है इस पेन्सिल की जो साइज है साधारण आठ इंच है, सॉरी आठ इंच नहीं होगी, छः छः इंच होगी, लेकिन इस साइज की आधा भाग उससे बोलते हैं, उस पर इस पेन्सिल का हाथ रखकर आप draw ड्राइंग कर सकते हो। लेकिन ड्राइंग करने के लिए आपका पेपर की साइज मैटर करती है। आपके पेपर की साइज छोटी हो तो आपको इतने दूर पेन्सिल पकड़ने की कोई ज़रूरत नहीं। आप अपने पेज छोटा हो तो पेन्सिल आगे भी पकड़ सकते हो, लेकिन आपका पेज बड़ा हो तो आप पेन्सिल बहुत पीछे भी पकड़ सकते हो। और आप साधारण ड्राइंग करते हो ए फोर साइज या ए फोर से ए वन साइज पकड़ते हो तो मिनिमम पेन्सिल की पकड़ जो होती है वो आधा भाग होती है। पेन्सिल जो पकड़ है वो आधे भाग में पकड़नी चाहिए, ठीक है, इस तरह। और दूसरी स्टेप है कि पेन्सिल पकड़ने के लिए कुछ लोग ऐसी पेन्सिल पकड़ते हैं और कुछ लोग ऐसी पेन्सिल पकड़ते हैं, ऐसे ऐसा draw करते हैं।
इस कंफ्यूजन का मैं आपको दूर करने वाला हूँ। पेन्सिल ऐसे पकड़ने से आपको हाथ पर गति आ जाती है, गति आती है, स्पीड होता है। हाथ में स्पीड होने से कारण आपका हाथ अच्छी तरह से वर्क करता है। आया आपके समझ में? और ये जो ड्राइंग करने की पेन्सिल है, ऐसे बहुत सारे लिखने में भी ऐसी पकड़ यूज करते हैं, इससे दिक्कत आ जाती है। आपका जो हाथ होता है वो अच्छी तरह से घूम नहीं जाता, इसलिए ये जो पकड़ है इसका यूज बहुत आर्टिस्ट करते हैं और आप भी करते नहीं होंगे तो करने की ट्राई करो, आपको भी अच्छी तरह से आदत पड़ जाएगी। आप ड्राइंग करते वक्त आपकी पेन्सिल की पकड़ आपके हिसाब से कौन से भी तरीके से आपको जो इजी लगे, जो आपको अच्छी तरह से हाथ वर्क करे, उस हिसाब से आप रख सकते हो। अच्छी आदत पड़नी चाहिए, इस हिसाब से मैंने ये आपको बताने की कोशिश की है। आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर देना और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब करें और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, धन्यवाद।